दोस्तों, वैसे तो पैसा कमाने के लिए हम सभी को जी तोड़ मेहनत करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है, मगर कई बार ऐसा होता है कि ऐसा करने के बावजूद भी घर में तंगहाली बनी ही रहती है। दोस्तों, इसके लिए कई वास्तु उपाय हैं और यह भी कहा जाता है कि घर में मनी प्लांट लगाकर देखो। दोस्तों, यह काफ़ी प्रचलित है और ज़्यादातर घरों में आपको मिल भी जाएगा। लेकिन दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको उन पाँच पौधों के बारे में बताने वाले हैं जो अगर आप अपने घर में लगा लेते हैं तो यकीन मानिए ये पौधे धन को अपनी ओर इतनी शिद्दत से खींचते हैं कि आपका घर पैसे और रुपयों से भर जाता है। तो दोस्तों, कौन से वो पाँच पौधे हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया आप इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपकी सेवा में ऐसे ही वास्तुशास्त्र और Vastu Tips संबंधित वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। दोस्तों, नंबर एक, क्रिसुला ओवाटा। मान्यता है कि इस पौधे को लगाने से यह धन की ओर आकर्षित करता है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार क्रिसुला अच्छी ऊर्जा की तरह धन को घर की ओर खींचता है। अंग्रेजी में इसे jade plant, friendship tree, lucky plant या मनी प्लांट भी कहते हैं। दोस्तों, नंबर दो है लक्ष्मणा। लक्ष्मणा का पौधा भी धनलक्ष्मी को आकर्षित करने में सक्षम है। घर में किसी भी बड़े गमले में इसे उगाया जा सकता है। दोस्तों, कहते हैं कि जिस किसी के घर में सफ़ेद पलाश और लक्ष्मणा का पौधा होता है, वहाँ धनवर्षा होना शुरू हो जाती है। और दोस्तों, नंबर तीन है केले का पेड़। समृद्धि के लिए केले के पेड़ की पूजा की जाती है। घर की चार दीवारी में केले का वृक्ष लगाना शुभ है। बृहस्पति ग्रह का कारक होने के कारण इसे ईशान कोण में लगाना शुभ माना जाता है। दोस्तों, भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी को केले का भोग लगाया जाता है। और दोस्तों, नंबर चार है नारियल का वृक्ष। मान्यता है कि नारियल का पेड़ सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर है। या मंगलकारी पेड़ घर के प्रांगण में हो तो धन की ओर समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, नारियल के पेड़ के होने से राहु या केतु जनित समस्या नहीं होती है। और दोस्तों, नंबर पाँच है तुलसी का पौधा। तुलसी को माता लक्ष्मी का दूसरा रूप माना गया है। घर में तुलसी का पौधा पूरब दिशा या ईशान कोण में लगाएँ।
तुलसी सभी तरह के रोगाणु को घर में आने से पहले ही नष्ट कर देती है। दोस्तों, यह घर में सुख शांति और समृद्धि का विकास करती है। इसके नियमित सेवन से किसी भी प्रकार का गंभीर रोग नहीं होता है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार अश्वगंधा का पेड़ लगाने से सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अश्वगंधा का पेड़ अत्यंत लोकप्रिय आयुर्वेदिक औषधि भी है, जिसके कई तरह के लाभ हैं। वहीं दोस्तों, कने, कनेर की तीन तरह की प्रजातियाँ हैं। दोस्तों, एक सफ़ेद कनेर है, दूसरा लाल कनेर और तीसरा पीला कनेर। कनेर के पौधे को भी देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। देवी लक्ष्मी को सफ़ेद कनेर के फूल चढ़ाएँ। पीले रंग के फूल भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय हैं। दोस्तों, श्वेतार्क दूध वाला पौधा ऐसा है जो गणपति का प्रतीक माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार दूध से युक्त पौधे का घर में की सीमा में होना अशुभ होता है, किंतु श्वेतार्क इसका अवसाद है जिसे घर के समीप उगा सकते हैं। इससे घर में सुख शांति और सदैव बरकत बनी रहती है। दोस्तों, श्वेत अपराजिता पौधा धन लक्ष्मी को आकर्षित करने में सक्षम है। और दोस्तों, हरसिंगार का एक ऐसा पौधा है जिसे शेफलावका भी कहा जाता है। यह वृक्ष भी जिस भी घर आंगन में होता है वहाँ हमेशा शांति, समृद्धि और धनलक्ष्मी आती रहती है। दोस्तों, इसके फूल तनाव हटाकर खुशियाँ ही खुशियाँ भरने की क्षमता रखते हैं। वहीं दोस्तों, एक रजनीगंधा भी पौधा ऐसा होता है कि इसके सुगंधित तेल से इत्र भी बनाया जाता है और इसका औषधि भी गुण है। जिस घर में ये पौधा होता है उस घर में हमेशा धनलक्ष्मी टिकी रहती है। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ खास पौधे जो आपके घर में हों तो यकीनन धन को अपनी ओर खींचते हैं। धन इनसे आकर्षित होता है और आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि और आपका घर पैसों से हमेशा भरा रहता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी शास्त्रों पर आधारित है। ये यूट्यूब चैनल इसकी पुष्टि नहीं करता है। इसे अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह अवश्य ले लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।